योगी के शिहर में पहुचा योगी का बुल्डोजर तो अचानक हां गामा बर्पा हो गया चपपे चपपे पर पुलिस थी और पुलिस की मौजूदगी में प्रिशासन का पीला पंजा अपने काम में जुटा था लेकिन सुनेंगे तो आपको हैरानी होगी ये पुर्वांचल के बहुबली नेता और पूर्व मंत्री हरिशंकर तिवारी का पैतरी गाउं बढ़ल गंज टांडा है और योगी का बुल्डोजर जहां गरज रहा है वहीं हरिशंकर तिवारी की प्रतीमा इस्थापिट होने व प्रिशासन को इसकी भनक लगते ही भारी पुलिस बल मौके पर पहुच गई और मूर्टी अस्थापित करने से रोग दिया अधिकारियों का कहना था कि ग्रामीन बिना इजाजत के ये काम कर रहे थी ग्राम सभा ताणा तर्शिव बोला निवासी राजा बसिष्ट तिवारी द्वारा एक शिकायत किया गया था कि ग्राम सभा ताणा के प्रणान वपन ग्राम वासी में द्वारा ग्राम समाज की भूंपर मूर्थी अस्थापित करने के उद्देश से चबूतरे का निर्मा किया जा रहा जिसकी जान राजस शुटीम द्वारा कराई गए राजस शुटीम द्वारा अवगत कराया गया कि ग्राम प्रधान द्वारा ग्राम टाड़ा इस्थित नमीन परती की भूम गाटा संध्या 5 से 45 पर मूर्थी अस्थापित किये जाने के उतेश से चबूत्रे का निर्माण अवयद रूप से कराया जा रहा आज तहसील पुशाशन वह पूलिस की संयूत कारवाई द्वारा ग्राम समाच की भूम पर किये जा रहे हैं अवयद रूप से चबूत्रे की निर्माण को अटवा दिया गया गुरुवार को मामला गाउं से लखनव सदन तक महँच गया और खोब हंगामा हुआ ब्रामन समाच की दूरी कह जाने वाले हर्शंकर तिवारी के पोत्र विनशंकर तिवारी ने प्रदेश के मुखिया पर एक जाती के पक्ष में जातिवात की राजनीती करने और ब्रामन समाच के विरोध में की गई कारवाई बताया है। एक माम दंड स्थापित किया था इसलिए उनकी वहां पर एक प्रतिमा लगनी चाहिए पूरी गाउसभा ने एक खुली बैठक करके इस प्रस्ताव को पास किया और सरकार को प्रस्ताव देने का काम किया लेकिन सरकार ने जातिवादी रवया अपनाते हुए एक जाति विशे कि बात करते हुए आराजकता पूर्णले लेकर वहां पर बन रहे सर्भूत्रे को कि विद्ध्वज करने का काम हजारों कुलीस करियों के साथ प्रसाष्न के साथ जाकर उस जबूत्रे को ध्युत कर और किवल और किवल इससे उनकी जातिय और आराजक मानसिक्ता परिलक्षित होती है। के प्रस्तावित इस्थापना इस्थल को बीजेपी सरकार द्वारा तुडवा देना बिहद आपत्ती जनक कृत्त है। ये सरकार का मामला नहीं है। केशव मौर ने गोरकपूर का मामला कहकर भले ही सियासी लिहास और मिजास से योगी पर निशाना साथ कर पल्ला जाड़ लिया हो। लेकिन पांच अगस्त करीब है और सर पर योपी का उप चुनाव ऐसे में लगता नहीं कि सपा और अखलीश यादव ब्रहमन वोट बैंक को साधने के खातर इस मुद्दे को इतनी जल्दी हाथ से जाने देंगे। लगिन आगे का रास्ता सीम योगी और पीचेपी को तै करना है।